ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो तुला यानी कि लिब्रा के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये वीडियो है आने वाले हफ्ते के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह तुला के लिए। जो मेरा साप्ताहिक राशिफल होता है वो चंद्रमा की गति पर आधारित होता है। चंद्रमा सवा दो से ढाई दिन में राशि परिवर्तन करते हैं, तो स्वाभाविक तौर से अलग अलग भावों में अलग अलग राशियों में जाकर अलग अलग ग्रहों के साथ युति बनाते हैं। इन सब चीज़ों का आपके जीवन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, यही आधार होता है मेरे साप्ताहिक राशिफल का। लग्न राशि से और चंद्र राशि से अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। यदि आपको अपनी लग्न राशि कंफर्म है तो वहाँ से देखा कीजिए, नहीं पता तो आप चंद्र राशि से भी गाइडेंस के लिए देख सकते हैं। इन शॉर्ट, यदि आपकी लग्न राशि तुला है या चंद्र राशि तुला है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण साप्ताहिक राशिफल का तुला के लिए। 17 जुलाई चंद्रमा आपके 10वें घर में आ जाएंगे रात के करीबन 8-9 बजे के आसपास कर्क राशि में, और 20 जुलाई सुबह के करीबन 10 बजे तक उनका प्रवास यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का 10वें घर में आना ठीक ही होता है, अच्छा ही होता है। स्वराशि के हैं यही और भी अच्छा है, यानी कि और बली हो गए। और गजकेसरी योग भी बन रहा है क्योंकि बृहस्पति से चौथे घर में है, केंद्र में है, ये भी अच्छी चीज़ है। यहाँ पर अमावस्या योग बन रहा है, ये थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है क्योंकि आपसे कुछ गलतियां हो सकती हैं कार्यक्षेत्र में। दूसरा, आपके खिलाफ कुछ षड्यंत्र हो सकता है, तो थोड़ा सा बच के रहेगा क्योंकि सूर्य इस समय 10वें घर में है जो दिग्बली है, तो अथॉरिटी तो आपकी रहेगी, लेकिन ये जो अमावस्या योग बन गया ये कभी कभी कार्य क्षेत्र में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देता है। विश्वास किसी में मत कीजिएगा, अपना कार्य निष्ठा से कीजिएगा और छोटी छोटी गलतियां आपसे हो सकती हैं जैसा मैंने कहा, तो अपनी तरफ से अपने कार्य को पूरा ढंग से करने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ पे बुध के साथ भी है चंद्रमा, तो थोड़ी कंफ्यूजन भी कभी कभी क्रिएट होती है, तो ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ने के मौके अवश्य मिल सकते हैं, लेकिन लोग आपसे जलन का भाव बहुत रखेंगे। लग्न के स्वामी शुक्र से 12वें में है, तो थोड़े खर्चे भी बढ़ सकते हैं और अपनी मानसिक सेहत का भी ध्यान दीजिएगा। जहाँ तक नवामसा की बात है, आ, ये जो समय है ये थोड़ा सा आपके अंदर विद्रोहीपन भी रहेगा। छोटी छोटी बातों पर रिएक्ट कर देंगे, विद्रोह सा करेंगे। स्पेशली कार्य क्षेत्र में आपका जो व्यवहार है ये ज़्यादा प्रबल रूप से दिखेगा, तो थोड़ा सा कंट्रोल कीजिएगा। जहाँ तक दशांशा की बात है, यदि आप वाणी से संबंधित, रियल एस्टेट संबंधित, मार्केटिंग संबंधित कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ थोड़ा स्ट्रेसफुल दिख रहा है, आ, कोई ऐसी बातें मत कीजिएगा जो आपके पार्टनर को बुरी लगे। वैवाहिक जीवन, छोटी छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढनी है, ज़्यादा कुछ बड़ा नहीं सोचना, ये समय सरलता के साथ निभाना है। जहाँ तक सेहत की बात है, आँखों की प्रॉब्लम, दांतों की प्रॉब्लम, सर से संबंधित प्रॉब्लम तंग कर सकती है। स्टूडेंट्स के लिए समय बहुत शुभ है, भाग्य का साथ मिलेगा, बस थोड़ा धैर्य आपको दिखाना पड़ेगा। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है। अचानक से धन का लाभ हो सकता है, लेकिन इम्पल्सिव बहुत रहेंगे। 20 जुलाई सुबह के करीबन 10 बजे के आसपास चंद्रमा आ जाएंगे आपके लाभ स्थान में सिंह में, और 22 जुलाई रात के करीबन 10 बजे तक उनका गोचर यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का लाभ स्थान में आना अच्छा ही होता है। और एक और अच्छी चीज़ है कि यहाँ पर वो शुक्र और मंगल के साथ होंगे। शुक्र मंगल की युति अपने आप में धन कारक होती है। लाभ स्थान में ये सब कुछ होना यानी कि लाभ प्राप्ति आपको अवश्य होने वाली है हफ्ते के मध्य भाग में। चंद्रमा क्योंकि दसवें घर के स्वामी हैं और जा रहे हैं वो लाभ स्थान में, यानी कि कार्य क्षेत्र में वृद्धि हो सकती है, कार्य क्षेत्र में पैसा बढ़ सकता है और कार्य क्षेत्र में दोबारा आपके लिए नई अपॉर्चुनिटी आ सकती है। और क्योंकि अमावस योग से अब निकल गए हैं तो थोड़ी सकारात्मकता, थोड़ी क्लैरिटी भी आपके जीवन में आएगी। शुक्र क्योंकि खुद लग्न के स्वामी है और चंद्रमा के साथ उनकी युति लाभ स्थान में, यानी कि आपकी इच्छाएं पूरी होंगी, आपके रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे और जीवन में सकारात्मकता की अनुभूति होगी। जीवन एक लय पकड़ेगा, एक गति पकड़ेगा। जो अमावस योग हफ्ते के शुरुआत में था उससे कभी-कभी जीवन कभी होल्ड पे चले जाता है, यानी कि चीज़ें रुक सी जाती है, थम सी जाती है, लेकिन चंद्रमा की स्थिति में एकदम से बदलाव आएंगे और वो आपके जीवन को आगे लेकर अवश्य जाएंगे। मंगल के साथ भी युति और मंगल क्योंकि धन स्थान के स्वामी है और लाभ स्थान में युति हो रही है, यानी कि धन के संदर्भ में तो ये जो हफ्ते का मध्य भाग है बहुत अच्छा है। नवामसा कुंडली बता रही है सब कुछ ठीक है, लेकिन अकेलापन बहुत महसूस होगा। आपको ये लगेगा कि लोग आपको सिर्फ यूज़ करते हैं, और शायद सच भी है। तुला के साथ ये होता है कई बार, क्योंकि ये सब कुछ अच्छा बनाने की कोशिश करते हैं, लोगों की हेल्प करते हैं, लेकिन इनके साथ अधिकतम लोग वैसा ट्रीटमेंट नहीं करते। और ये वो समय है जब आप इन सब चीज़ों को लेकर थोड़ा उदास रहेंगे। दशांशा कुंडली बता रही है टीचिंग मैनेजमेंट से जुड़ा कार्य करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ एक बर्डन सी लगेगी आपको। कभी कभी होता है कि व्यक्ति थोड़ा तंग आ जाता है साथ में जब ज़्यादा समय बिता बिताते हैं तो, और ये समय वैसा ही रहेगा आपका। वैवाहिक जीवन ठीक है, ज़्यादा कुछ अलग नहीं है। कोशिश कीजिएगा कि बैठकर अपने लाइफ पार्टनर के साथ फ्यूचर डिस्कस करें। सेहत के हिसाब से हड्डियों की प्रॉब्लम, हार्मोनल डिसऑर्डर, दांतों की प्रॉब्लम। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, भाग्य पूरा साथ देगा। बस एक ही चीज़ कहूँगा कि आपको प्रायोरिटी सेट करनी है कि किस चीज़ को कितना आपने समय देना है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली, यानी कि हफ्ते के मध्य भाग में भाग्य का आपको भरपूर साथ मिलने वाला है। 22 जुलाई रात के करीबन 10-11 बजे के आसपास चंद्रमा आ जाएंगे आपके 12वें घर में, यानी कि कन्या राशि में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का 12वें घर में आना वैसे बहुत अच्छा नहीं होता, क्योंकि 10वें घर के स्वामी हैं, 12वें घर में जा रहे हैं। जो लोग विदेश में जॉब ढूंढ रहे थे उनके लिए समय अच्छा रहेगा, विदेश में काम करते हैं, एमएनसी में काम करते हैं, उनके लिए समय अच्छा रहेगा। लेकिन चंद्रमा का अपने स्वरूप में 12वें घर में आना अच्छा नहीं होता, व्यक्ति थोड़ा परेशान रहता है, खर्चे बढ़ते हैं। और यहाँ पे शकट योग भी बन रहा है क्योंकि बृहस्पति से छठे में है।
इसीलिए कुछ कार्य भी आपके अटक सकते हैं। तो फ्रस्ट्रेशन का लेवल हफ्ते के अंत में धीरे धीरे करके बढ़ना शुरू हो जाएगा। चंद्रमा क्योंकि बारहवें घर में है तो फ्रस्ट्रेशन लेवल आपको बहुत टेंशन देगा और गुस्सा भी आपका बढ़ा सकता है। तो इन सब चीज़ों पर थोड़ा ध्यान देना है। लग्न के स्वामी से क्योंकि दूसरे घर में है तो घर में शायद पैसा आपके आ सकता है, घर के सदस्यों को कुछ ना कुछ लाभ हो सकता है। नवामसा कुंडली के हिसाब से घर में माहौल थोड़ा सा बिगड़ सकता है, थोड़े लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, भले ही पैसा आ जाए लेकिन छोटी छोटी बातों पर बहस हो सकती है। कोशिश कीजिएगा कि एटमॉस्फेयर अच्छा रहे। दशांशा के हिसाब से जो लोग फाइनेंस, रियल एस्टेट, मशीनरी या ऑटोमोबाइल इनसे जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ चीज़ें धीरे धीरे करके ठीक होनी शुरू हो जाएंगी। यहाँ पे जल्दबाजी मत दिखाइएगा, लेकिन हाँ यदि प्रॉब्लम चल रही थी तो धीरे धीरे करके वो अपने निवारण की तरफ जाती हुई आपको दिखेंगी। वैवाहिक जीवन सब कुछ ठीक है, लेकिन बाहर के लोगों का इन्वॉल्वमेंट कम रखिएगा। सेहत के हिसाब से ब्लड डिसऑर्डर्स हैं तो तंग करेंगे आपको और लिवर की प्रॉब्लम तंग करेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, समय बहुत अच्छा है, पूरा हफ्ता ही भाग्य का साथ अवश्य मिलेगा। बस आपको अपनी मनः स्थिति पर इस पूरे हफ्ते कंट्रोल करना है। जो हफ्ते का अंतिम भाग है, कोई एग्जाम यदि आपका पड़ता है तो उसमें बहुत अच्छा करेंगे। उपाय के स्वरूप में आपको लक्ष्मी चालीसा और दुर्गा चालीसा का दो दो बार पाठ करके दोनों ही माताओं को एक एक घी का दिया अर्पण करना है। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर यदि आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम।